समस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त A.R. से नहीं फिर से सागत करता हूँ इस वीडियो सीलीज में जिसमें पट रहे हैं नंबर सिस्टम्स इन दे कम्पीटर सिस्टम्स इस वीडियो लक्षेर में अपन बात करने वाले हैं रिपरजेंडेशन आप बाइनरी नंबर की यानि क बाइनरी नंबर को कैसे अपन रिपरजेंट करते हैं अपने यहां पर देखा था कि बाइनरी नंबर को अपन दो तरीके से रिपरजेंट करते हैं अनसाइन बाइनरी नंबर और फिर दूसरा होता है साइन बाइनरी नंबर और फिर देखा कि साइन बाइनरी नंबर जो होत यहनि कि उसकी form को कैसे लिखते हैं, कैसे read करते हैं, कैसे write करते हैं, इसको पढ़ने वाले हैं, तो start करते हैं Signed binary number, the signed numbers require an arithmetic sign, plus or minus, यहनि इसके लिए मुझे plus or minus की जरुत पड़ेगी The most significant bit MSB of the binary number is used to represent the sign bit MSB यहनि कि जो leftmost bit होती है, जो single bit है, उसको sign bit की तरह treat करेंगे Sign bit n minus 1 bits are represent the magnitude, यहनि कि जो बाकी बच्ची जो n minus 1 bit होगी वो मेरे को magnitude यहनि कि जो आपका actual binary है, उसको represent करेगा ठीक है, तो आपन बात करते हैं, यहाँ पर syntax की, syntax में देखो आपन कि यही मेरे पास total n bit है तो यहाँ पर जो single bit 1 है, वो जो leftmost bit है, MSB, वो कैलाती है, sign bit ठीक है, और बाकी जो बच्चाओ पार्ट होगा, यहनि कि जो n minus 1 bit है, वो कैलाएगी मेरे बास magnitude यहाँ बाइनरी number ठीक है, यहाँ पर जो sign bit है, इस sign bit की जगे पे यही जीरो लिखा हुआ है, तो इसका अमरल नमबर होगा positive, यहीं लिखा हुआ 1, इसका अमरल नमबर क्या होगा, बोलो, negative होगा, तो यह बहुत अच्छे से आपको ध्यानक ना है, यहाँ ठीक है, sign number को अपन तीन तरिके से represent करते हैं, यानि कि तीन form में represent करते हैं, sign magnitude form, once compliment form, and तीसरी कौन सी है, two's compliment form, बात करते हैं, sign magnitude बाइन नमबर की, in the sign magnitude representation, the most significant bit, msb represent the sign, जैसा कि अपने last slide में पड़ा, remaining n-1 bits are represent the magnitude of the number, यहाँ पर msb है, वो sign bit होगी, और बाकी n-1 जो bit है, वो magnitude कहलाती है, sign bit इदी 0 है, तो positive 1 है, तो क्या हो जाएगा, बोलो, negative हो जाता है, ठीक है, example देख लते हैं, यहाँ पर, plus 5 को इदी मुझे लिखना है, 4 bit के अंदर, तो 4 bit में क्या होगा, बोलो यह, जैसे कि 5 अपने, पहले भी, last lecture में पढ़ा था, unsign number के अंदर भी, कि 101, और फिर यहाँ पर, sign हो क्या हो जाएगा, बोलो, 0 हो जाएगा, तो इसका मलब, यही मुझे sign magnitude में, 5 को इदी लिखना है, plus 5 को, तो फिर मुझे कम से कम 4 bit की जरूत पढ़ेगी, 4 bit क्यों, 1 bit मेरे को किसके लिए इची होगा, बोलो तो 1 0 बन रहेगी, और बाकी के, जो entry जो क्या हो कि 0, और sign bit जो भी कह रहने वाले है, बोलो, 0 ही रहने वाले क्यों, क्योंकि यहाँ पर, plus 5 लिखा है, ठीक है, यानि कि, जो MSB आपकी है, यानि कि, 8 bit total है, तो जो 1 bit है, वो तो क्या लाएगी sign bit, और बाकी के 7 bit क्या लाएग बन जाएगी, बाकी सर्द को magnitude जो है, वो same copy हो जाएगा, यहाँ पर देखो, 0 को 1, एनि की binary, जो sign bit है, वो one हो गई है, और बाकी, जो magnitude है, यहाँ पर copy हो गया है, तो sign magnitude बाने नमर में आपन क्या करता है, सिर्फ sign bit को बदल दते है, minus बनाने के लिए, बाकी जो remaining bit से वो सारी एजिटीज कोपी कर दते हैं, ठीक है, बात करते हैं, यहाँ पर अपन range की, n bit sign number, represents all numbers in the range, sign magnitude number है, उसकी range क्या बन जाएगा, देखो, range कैसे निकाली जा सकती है, अपन, यहाँ पर बात करो में, कि देखो, इदी चार बीट है, और चार अपको में, 0, 0, 0, enter कर देता हो, तो यह मुझी मिल जाएगा, प्लस 0, इसी तरह से में बात करो, 0, 0, 0, 1, देखो, कहां सा रहा है, यह 1, 2, 4, और 8, combination अपने पर रखा बाइनरी के अंदर, ठीक है, यह combination देखो, 1 है, तो 1 बन जाएगा, प्लस 1, फिर 8, प्लस 2 हो जाएगा, फिर 8, प्लस 3, प्लस 4, प्लस 5, प् 1 कर दी है, तो 1, triple 0, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, तो यह क्या बन जाएगा, देखो, 1 है, ठीक है, और यहां से यहां तक, जो magnitude है, 0, और 1 का मतलब क्या हो गया, नगेटी हो, तो minus 0 हो गया, इसी तरह से 001 जो हो गया, 1, और जो 1 हो क्या बन जाएगा, minus बन जाएगा, तो इसी तरह से 1, triple 1, यानि की 7 है, और फिर जो sign हो क्या बोलो, 1, यानि की negative हो गया है, तो कुल मिला के, यही मुझे 4 बीट में combination बनाना है, तो यह total combination, किते बन जाएगा, बोलो, 16 combination बन जाएगा, 16 क्यों है, क्योंकि यह 2 की पर 4 है, तो यह में पास total 16 combination बनेंगे, ठीक है, और वो अलग लि कि minus 7 से जाके, start होके कहां तक आ रहा है, minus 0 तक आ रहा है, and फिर मेरे पास क्या रहा है, plus 0 से लेके कहां तक है, plus 7 तक है, दोगो यहाँ पर 0 के दो combination है, दोनों ही अलग अलग, दोगो यहाँ पर 0 जो लिखा हुआ है, minus 0 जो है, वो 1, triple 0 है, और plus 0 क्या है, 0, 0, 0, 0 है, ठीक है तो यहाँ पर 0 के 2 combination बनेंगे, तो आपन बात कर रहे हैं यहाँ पर है, कि जो range बनेगी, वो actually क्या बनेगी, कि यहाँ पर बात कर रहे है, तो यह minus है, यह 2 की पाओर 4 बीट था मेरे पास, तो यह किता है, बोलो 2 की पाओर n-1 नहीं किता हो जाएगा, minus 7 हो जाएगा, और ज range मेरे पास हो जाएगी, minus 2 to the power n-1, minus 1, 2, plus 2 to the power n-1, whole minus 1, तो यह range आपको याद रखनेंगे, यहाँ पर, ठीक है, बात करेंगे, यहाँ पर, कि जो range है, उसकी बात लिख दतों में, यहाँ पर, the range of 4 bit unsigned number is minus 7 to plus 7, इन 4 bit में है, तो फिर minus 7 to क्या आएगा, plus 7 तक आजाएगा, it is ambiguous, because it has the two zeros, यानि कि इस number representation का अपन ज्यादा use नहीं करते हैं, क्योंकि यहाँ पर यह calculation में काम में नहीं ला सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर, plus 0 और minus 0 अलग-अलग represent कर रहे हैं, ठीक है, जबकि अपन mathematics में देखते हैं, कि 0 जो होता है, वो एक ही होता है, उनका unique solution, यानि कि unique representation होना चाहिए, इसलिए अपन बोल रहे है, it is the ambiguous, ठीक है, बात करते हैं, अपन sign magnitude की reading और writing की, यानि कि मुझे minus 5 को 4 bit में और 8 bit में लिखना है, तो कैसे लिखेंगे हैं, अपन जानते हैं, भी लिखाता है, अपन ने, कि ED minus 5 है, तो sign bit है, वो क्या होगी, 1 आ जाएगी, और ब बाकी मुझे combination मनाना, 5 के लिए, तो 5 के लिए combination क्या होता है, 101, और बाकी बीच में जो enter कर दूँ, वो क्या कर तो बोलो, 0 को fill कर दूँगा, तो ये sign bit अपने कि तरह दिये, 1 यहां पर put कर दी है, ठीक है, तो minus 5 बन जाएगा, ये तो होगी मेरे पस writing, यानि कि मुझे decimal से binary में लिखना था, अब binary number को पढ़ना है, as a decimal, तो ये कितना बने का देखू, ये combination, ये तो है sign bit, ठीक है, तो sign bit तो कितना होगी, बोलो, plus हो गया, ये तो पता चल गया, अब बात करेंगे magnitude की, यहां से यहां तक की magnitude है, ये होगी 1, 2, और 4, 4, चार उदो कितना होगी, ये मेरे पास होजाएगा, sign bit और sign bit का मतलब का है, बोलो, 1, तो ये होजाएगा negative number, और number कितना बोलो, 16, 24, 24, और दू कितना होगी, 26, यनि कि minus 26 ये number है, अपने पास में, तो इस तरह से अपन को sign magnitude के बाइन नमबर को read और write करना है, thanks for watching video, video पसंद आया, तो like कीजिए, share कीजिए, और comment जड़े,